सभी श्रोताओं को नमस्कार, स्वागतम, शुभ स्वागतम। ये AKASHVANI ITANAGAR का केंद्र है। मैं हूँ आज़ाद तपाग, आज के इस कार्यक्रम के होस्ट और आप सभी के दोस्त। आज के इस कार्यक्रम में चर्चा का विषय है NATIONAL VACCINATION DAY। अपनी जीवन काल में हम सबने कई बार वैक्सीनेशन करवाए हैं और सवाल ये होता है कि कई लोग नहीं जानते कि वैक्सीनेशन हम क्यों कराते हैं। तो आज के इस कार्यक्रम में हम जानेंगे वैक्सीनेशन क्या है, इसे क्यों क्या कराया जाता है और किस तरह की बीमारियों का रोकथाम करता है। इसकी जानकारी आज के इस कार्यक्रम में हम आपको देंगे। और इस पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ रिसोर्स पर्सन के तौर पर जुड़े हुए हैं डॉक्टर नीलयंग सुनिया, जो कि Tomo Riba Institute of Health and Medical Science के पेडियाट्रिक डिपार्टमेंट के एक डॉक्टर हैं और डेजिग्नेशन से वो सीनियर रेसिडेंट है। आज के इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैम।
Thank you invitation के लिए।
राइट, आप आए, आपको तहे दिल से हम शुक्रगुजार करते हैं। और मैम सबसे पहले आपसे सवाल ये पूछेंगे कि ये NATIONAL VACCINATION DAY क्या है और हम इसे सेलिब्रेट क्यों करते हैं, ये आप हमें थोड़ा शॉर्ट में, ब्रीफ में आप हमें एक्सप्लेनेशन करें।
आ, तो NATIONAL VACCINATION DAY हर साल मार्च 16 को होता है। तो वैक्सीनेशन डे इसलिए था क्योंकि जस्ट प्रमोट अवेयरनेस कराने के लिए पे- अ, लोगों को कि वैक्सीन देना है, क्यों देना है और क्या अ, क्यों अच्छा है वैक्सीन, इसलिए तो था अवेयर कराने के लिए।
जी बिल्कुल, बेसिकली लोगों को अवेयर कराने के लिए कि वैक्सीन जैसा चीज़ें एग्जिस्ट करता है।
हम्म हम्म हम्म
ओके, जैसे हर साल सिक्सटीन ऑफ मार्च को हम वैक्सीनेशन डे सेलिब्रेट करते हैं और, और हर साल अपना एक थीम रहता है।
हम्म
इस साल का 2024 का थीम है आपका वैक्सीन्स वर्क फॉर ऑल।
हम्म।
इस थीम्स का अर्थ क्या है और इस थीम का एम्बिशन क्या है, इस पे आप थोड़ा प्रकाश डालें।
हाँ, तो वैक्सीन्स वर्क फॉर ऑल जो इस बार का थीम है, अ, ये वर्क फॉर ऑल का ये मतलब है कि एक्चुअली वैक्सीन्स ना सिर्फ जो पेशेंट्स पेशेंट या पीपल को रिसीव कर रहे हैं सिर्फ उसके लिए नहीं, सिर्फ जो डेवलप कर कर रहे हैं, मतलब जो बना रहा है ये वैक्सीन, जो डिलीवर कर रहा है ये वैक्सीन्स, और जिसको एक्चुअली जिसको मिल रहा है ये वैक्सीन्स, ये सबको इंक्लूड कर रहा है ना, और सबको ही इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा।
हाँ जी, हाँ जी,
तो इसका मतलब है vaccines for all, work for all, sorry, हर किसी के लिए।
हाँ जी, okay, मतलब हर किसी के लिए। ये आपका जेंडर नहीं देखता, आपका प्रोफेशन नहीं देखते और एज नहीं देखता, हर किसी के लिए।
हम्म हम्म हाँ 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 हाँ।
तो वैक्सीन वर्क्स फॉर ऑल, ये बहुत ही खूबसूरत थीम है। और मैम आगे बढ़ते हुए आपका तीसरा सवाल ये है कि वैक्सीनेशन लेना ज़रूरी क्यों है, और अगर कोई ऐसे इंसान है जिन्होंने अपने जीवन काल में वैक्सीनेशन कराए नहीं है तो उसके साथ क्या होगा फिर?
वैक्सीन्स वैक्सीन्स इसलिए देता है, एक्चुअली वैक्सीन का काम ये है कि इन्फेक्शंस को फाइट करना।
जी।
तो वैक्सीन इसलिए ज़रूरी होता है। ये वैक्सीन कैसा काम करता है एक्चुअली, ये जो वैक्सीन में है प्रोडक्ट्स, वो अ, क्या है कि जो डिलीवर करता है बॉडीज़ में, एक इंसान का बॉडी में एंटीबॉडीज़ डेवलप करता है, एंटीबॉडीज़ बन जाता है।
हाँ जी, ऑलराइट,
तो ये एंटीबॉडीज़ जाके आगे आगे को अगर आपको कुछ भी इन्फेक्शन हुआ जो पर्टिकुलर इन्फेक्शन हुआ तो उसके अगेंस्ट आपका बॉडी में इन्फेक्शन हुआ, ये एंटीबॉडीज़ वर्क करता है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो वो वो पेशेंट को वो इन्फेक्शन नहीं होता है। तो that antibodies जो क्या है उसका अगेंस्ट वर्क करता है। तो ये एक्चुअली उसके लिए है ये वैक्सीन।
और अगर वो इंसान एक इंसान जिन्होंने वैक्सीनेशन कराए नहीं है अपने जीवन काल में, तो उनको किस तरह की बीमारियों से डेंजर हो सकता है?
हाँ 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 हाँ। अच्छा।
मतलब किस तरह की बीमारियाँ उनको हो सकता है?
तो अभी जो गवर्नमेंट जो बनाया है वो वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ेस के लिए, जैसे नॉर्मली आप लोग सुना होगा टीबी के लिए वैक्सीन है, पोलियो के लिए वैक्सीन है, टेटनस के लिए फॉर एग्जांपल इतना।
जी, बिल्कुल। हाँ जी।
तो अगर जैसे अगर कोई इंसान अगर कभी वैक्सीन नहीं लिया है और उसको डेवलप और वो पकड़ लिया ये वायरस या ये कोई भी जैसे कि पोलियो पकड़ लिया या टीबी पकड़ लिया, तो उनमें जब ये इन्फेक्शन होता है तो तो जब तो इन्फेक्शन पकड़ने के बाद डिजीज़ बन जाता है, तो वो ज़्यादा सीवियर होता है।
हाँ जी। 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 हाँ जी।
तो जो वैक्सीन नहीं मिला है उनमें डिजीज़ सीवियर होता है, और जिसको वैक्सीन मिला है उसको वैक्सीन डिजीज़ नहीं होगा मोस्टली, और अगर होता भी है तो बहुत माइल्ड फॉर्म में होता है।
हाँ जी। ओके।
तो इसलिए वैक्सीन लेना ज़रूरी है सबको।
सो हम मान सकते हैं कि वैक्सीन्स के ज़रिए आपके बॉडी की इम्यूनिटी जो है बढ़ जाता है और डिजीज़ को फाइट कर पाता है।
यस, हाँ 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 बिल्कुल। हाँ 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 तो इम्यूनिटी बिल्डअप करने के लिए वैक्सीन्स देते हैं।
ऑलराइट। बिल्कुल।
हाँ।
जैसे आपने अ, पहले थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन दिया है, पर इस पे हम थोड़ा विस्तार से जानना चाहेंगे कि वैक्सीन डिजीज़ को किस तरह से प्रिवेंट करता है, बीमारियों को किस तरह से रोकथाम लगाता है।
हम्म हम्म हम्म।
वैक्सीन्स के अंदर जो है ऐसे किस तरह के एनर्जीज़ रहता है जो आपके बॉडी को डिजीज़ के लिए रेडी करता है, मतलब डिजीज़ को फाइट करने के लिए रेडी करता है।
और जैसे वैक्सीन्स में एक्चुअली वैक्सीन में क्या है, एक अ, उसको बोलता है एंटीजन, ठीक है।
जी।
फॉर एग्जांपल अगर हम लोग जो कॉमनली टीबी टीबी सबको पता होगा, तो टीबी ट्यूबरक्लोसिस बीमारी, तो उसमें ऐसा होता है टीबी का एंटीजन ही रहता है वैक्सीन में।
हाँ जी। जी।
तो अगर ये एंटीजन हम लोग वैक्सीन को बॉडी में डालें, तो जो उसका वैक्सीन है बीसीजी, अगर उसको डालें तो एंटीजन क्या करता है, जाके बॉडी में फैल जाता है।
हाँ जी। जी।
तो बॉडी का इम्यून, बॉडी का सिस्टम ऐसा बना है कि जो भी एंटीजन फॉरेन हो, मतलब फॉरेन है मतलब बॉडी में नहीं है, पहले बार आया है बॉडी में, तो वो बॉडी एंटीबॉडीज़ बनाता है, एंटी उसका अगेंस्ट काम करने के लिए।
जी। जी। हाँ जी, बिल्कुल।
तो ये ऐसे बनाता है और ये एंटीबॉडीज़ प्रिपेयर करके रखता है। तो ये तो जब नेक्स्ट टाइम अगर ये यही इंसान कोई भी एक्चुअल में कोई टीबी बैक्टीरिया आए तो उसका बॉडी में अगर इन्फेक्ट हो भी जाएगा तो वो एंटीबॉडीज़ ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है बॉडी में, तो वो लड़ता है वो टीबी बैक्टीरिया से।
हाँ जी। हाँ जी।
तो इस तरह से काम करता है वैक्सीन।
ओके। बिल्कुल, यानी हम कह सकते हैं कि हमारे जो वैक्सीन्स है वो एक रेडी किस्म के एक आर्मी है हमारे बॉडी में, जो डिजीज़ इन्वेड करेगा उनको मतलब खात्मा कर देंगे।
हाँ हाँ यस हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ हाँ।
Alright, that's a good thing. और मैम आगे बढ़ते हुए जैसे आपने पहले पोलियो के बारे में चर्चा किया है, हम उत्सुक हैं और बहुत सारे लोग इस बात को जानना चाहते हैं कि पोलियो एग्जैक्टली किस तरह के वायरस है और साथ ही साथ दो और सवाल इसमें अटैच करेंगे हम कि क्या ये एक ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, एक इंसान से दूसरे में फैल सकता है?
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और फैलने की बात करें तो क्या ये मच्छरों से भी फैल सकते हैं?
ठीक है तो पोलियो पोलियो सब सुना होगा। तो पोलियो जो पोलियो वायरस से फैलता है ये एक वायरल डिजीज़ है।
ओके।
तो जब पोलियो जब फैलता है इसका ट्रांसमिशन कैसे कैसे हो सकता है? ट्रांसमिशन मतलब कैसे फैल सकता है?
जी।
तो नहीं मच्छर से नहीं फैलता है पोलियो। पोलियो फैलता है फीको ओरल फीको ओरल रूट बोलते हैं। फीको ओरल मतलब खाने और जो लेट्रिन करने से इन सब रूट से फैलता है।
जी। हाँ जी।
तो इसलिए पोलियो में सबसे ज़्यादा हम लोग के लिए इम्पोर्टेंट होता है कि सैनिटेशन अच्छा हो।
हाँ जी।
तो उसको बोलता है फीको ओरल रूट। फीको मतलब लेट्रिन के ज़रिए से और ओरल मतलब खाने पीने गंदा हो ऐसे खा गंदा खाना गंदा पीना हाथ गंदा हो इन सबसे ये पोलियो वायरस ये ये गंदा गंदे चीज़ में ही रहता है।
हाँ जी। ओके। हाँ जी।
जैसे फी, फीकल मतलब लेट्रिन और गंदा फूड्स ओपन फूड्स इन सब में रहता है।
हाँ जी।
तो अगर वो हम लोग इंजेस्ट खा लिया तो इन सबसे फैलता है। तो मच्छर से वैसे पोलियो नहीं फैलता है तो एक दूसरे मॉस्किटो बाइट से नहीं होता है ये।
ऑलराइट।
हम्म।
यानी हम कह सकते हैं जो स्ट्रीट फूड होते हैं वो शायद उतना सेफ नहीं है कंजम्पशन के लिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हाँ बिल्कुल। तो स्ट्रीट फूड्स इसलिए हम अवॉइड करने के लिए बोलते हैं और हैंड वॉश करने के लिए बोलते हैं और इसलिए गवर्नमेंट इतना इम्पोर्टेंस दे रहा है सैनिटेशन के लिए।
ओके। जी।
स्पेशली क्या होता था पहले ओपन सैनिटेशन होता था उससे और ज़्यादा फैलता था।
हाँ जी। जी।
तो आजकल तो घर घर में मतलब अपना ही टॉयलेट्स हाँ बन गया ना तो इसलिए थोड़ा सा स्प्रेड कम होता है।
शौचालय बन गए हैं अपना।
तो हाँ।
ऑलराइट। मतलब खाना किसी भी तरह का हो वो गंदा नहीं होना चाहिए।
हम्म गंदा नहीं होना चाहिए।
और अ, कोई भी खाना हो चाहे वो हेल्दी फ्रूट्स हो अगर वो गंदा है तो उसमें से डिजीज़ फैलने का चांसेस रहता है।
हाँ हाँ चा, चांसेस है। और बस पोलियो ही नहीं इन सबसे तो बहुत कुछ। तो वे वही जो पोलियो फीको ओरल से होता है ना वैसे ही फीको ओरल से बहुत कुछ होता है।
ऑलराइट। जी।
तो सिंस हम लोग पोलियो के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो बस पोलियो ही अभी के लिए रखिए।
ऑलराइट। जैसे कॉजेज़ के बारे में तो हमें पता चला कि वो कौन सा कारण है जिसके वजह से पोलियो होता है।
हम्म।
तो आपसे ये जानना चाहेंगे पोलियो के चलते क्या कोई अपना जान गंवा सकता है पोलियो की वजह से?
ऐसे नहीं है कि पोलियो हो गया और डेथ हो गया ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
जी।
पोलियो एक्चुअली ऐसा है कि बहुत टाइप्स का है।
जी।
तो जब वेरी मतलब एक सीवियर वेराइटी है उसमें जाके कॉम्प्लिकेशंस होके तभी हो सकता है डेथ।
हाँ जी।
ऐसे नहीं है कि बहुत एक्सट्रीम अचानक से डेथ होगा पोलियो से या बहुत अर्ली डेथ हो जाएगा।
हाँ जी।
तो एक प्रोसेस होता है उसका ना आ, आ, तो जस्ट पोलियो वायरस मिल गया ऐसे उससे तो डेथ नहीं होगा।
अगर
पर
ऑलराइट। अगर ज़्यादा सीवियर हो जाए तो चांसेस बढ़ जाता है डेथ का।
हाँ हाँ तब हाँ बिल्कुल।
आपने कहा types of polio, types of polio कहे तो हम जहाँ तक हमें जानकारी है तो type one, type two, type three रहता है।
हाँ। हम्म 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 हम्म,
तो हिंदुस्तान में कौन सा टाइप ऑफ पोलियो ज़्यादातर पाए जाते हैं और इन तीनों टाइप्स में सबसे डेंजरस कौन सा है?
ठीक है। तो एक्चुअली जैसे आप बोला type one type two type three ये पोलियो वायरस है जो वन टू थ्री है और ये लोग कराता है पोलियो बीमारी।
जी।
तो पोलियो बीमारी जो जो हम आपको बोल रहा था माइल्ड और सीवियर तो ऐसे होता है माइल्ड में है नॉन पैरालिटिक जिसमें बस बुखार वीकनेस ऐसा होता है।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
और जो सीवियर है उसमें पैरालिटिक पोलियो बोलते हैं जो बिल्कुल पेशेंट पैरालिसिस में हाँ पैरालाइज कर देता है वो होता है जो ज़्यादा सीवियर।
बॉडी को पैरालाइज करता है। जी।
तो जो ये वाइल्ड पोलियो वायरसेस है वन टू थ्री अभी ये है कि wild polio virus number two जो है वो बहुत ज़्यादा सीवियर है वो ज़्यादा कराता है पैरालिटिक पोलियो पैरालिटिक पोलियो ज़्यादा कराता है।
जी। हाँ जी। जी।
तो अ, अ, जो हमारा वैक्सीन्स है वो तीनों तीनों स्ट्रेन्स को टारगेट करता है कि तीनों को ही अ, मतलब एक वैक्सीन्स दे
हाँ जी, तीनों को ही प्रिवेंट करें।
प्रिवेंट करे हाँ।
ऑलराइट। आगे मैम आपसे ये जानना चाहेंगे कि पोलियो जो है क्या ये जेनेटिक है, ये पेरेंट्स से बच्चों में फैल सकता है? और अगर ये है तो क्या इसको बस हम रोकथाम ही कर सकते हैं या फिर इसको हम क्योर भी कर सकते हैं?
अच्छा तो सिंस पोलियो नहीं is not a genetic disease नहीं है ठीक है?
जी।
जेनेटिक मतलब यही है कि एक पेरेंट्स के डीएनए क्रोमोसोम से बच्चे को आना तो जेनेटिक बिल्कुल नहीं है।
हाँ जी।
पोलियो एक्वायर्ड है मिलता है बाहर से ठीक।
एक्वायर्ड है। ऑलराइट।
जैसे बताया था कि फीको ओरल रूट से खाने पीने गंदा लेट्रिन पड़ा हुआ है ये सबसे तो उससे पोलियो हो सकता है।
खाने पीने से। हाँ जी। और दूसरा सवाल आपसे ये था, क्या इसका हम बस रोकथाम ही कर सकते, इसको फैलने से रोक सकते हैं, या फिर जो जिस इंसान को पोलियो हो चुका है क्या उसको वैक्सीन के द्वारा हम क्योर कर सकते हैं?
हाँ यस हाँ। ओके तो हाँ सॉरी तो पोलियो का क्या है ट्रीटमेंट है कि उसका परमानेंट क्योर नहीं है।
जी।
इसलिए गवर्नमेंट ने वैक्सीन्स बनाया है कि प्रिवेंट कर सके।
हाँ जी।
एक बार पोलियो आपको हो गया तो कोई उसका क्योर ही नहीं है।
जी।
बस हम लोग उसको स्टेबलाइज थोड़ा सा हेल्प सपोर्ट दे सकते हैं।
हाँ जी।
जैसे कि अगर पैरालिसिस हो गया पोलियो से उसको पैरालिसिस के लिए सपोर्ट दे सकते हैं ये सब। पर कोई ट्रीटमेंट कभी वो पेशेंट कभी क्योर होगा ही नहीं।
अच्छा।
इसलिए पोलियो को प्रिवेंट करना ही बेहतर है।
मतलब एक इंसान जो पोलियो से इन्फेक्टेड हो चुका है तो उसको दोबारा क्योर नहीं किया जा सकता।
नहीं किया जा सकता उसको।
तो वैक्सीन बस इसके लिए फैलने से पहले अगर हम प्रिवेंट कर सकें तो वैक्सीन का ये कोशिश है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल हाँ बिल्कुल कि आ, किसी को पोलियो हो ही ना क्योंकि पोलियो एक बहुत ख़राब बीमारी है पैरालिसिस।
जी।
तो इसलिए ये क्योंकि ये बचाया जा सकता है तो इसलिए पहले ही वैक्सीन्स ले लो ताकि हो ही ना ये बीमारी।
हाँ जी। बिल्कुल।
हम्म।
आगे चल के मैम ये एक और आपके लिए सवाल कि ये जनता का सवाल है आपसे, वो जानना चाहते कि कौन से एज ग्रुप के लोगों को ज़्यादातर पोलियो होता है, कौन ज़्यादा वल्नरेबल है पोलियो डिजीज़ के लिए?
तो यूजुअली पोलियो जब आ, मिलता है बच्चों में ही एक्वायर होता है।
जी।
वो स्टार्ट होता है फाइव ज़ीरो फाइव ईयर्स से स्टार्ट होके अप टू फोर्टीन ईयर्स तक स्टार्ट हो सकता है।
हाँ जी।
फोर्टीन ईयर्स के बाद बहुत रेयर है कि किसी को पोलियो पोलियो बीमारी पकड़े, क्योंकि ऐसा होता है कि एज एज बच्चा बड़ा होते जाता है, उनका हाइजीनिक कंडीशंस ये सब मेंटेन, सैनिटेशन ये सब वो मेंटेन करना शुरू करते हैं, मतलब अपना साफ सफाई रखना ये सब वो मेंटेन करना शुरू कर देते हैं।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
उससे पहले वो खेलता है, इधर उधर खेलता है, मिट्टी में खेलता है ये सब, तो फोर्टीन ईयर्स तक एक बच्चा को पोलियो बीमारी एक्वायर कर सक मतलब मिल सकता है।
बिल्कुल। हाँ जी। हाँ जी।
हम्म।
ओके, अगर इसमें एक सवाल और, ये एक इंसान है जिसने कभी वैक्सीनेशन लिया नहीं है पोलियो का और 14 इयर्स तक उनको पोलियो हुआ नहीं है, तो क्या ये हो सकता है कि 14 इयर्स के बाद भी अगर वो पोलियो वैक्सीन नहीं लेता है तो ताउम्र उसको पोलियो नहीं होगा?
हम्म हम्म हम्म। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
ऑलराइट।
वैसे चांसेस कम है, चांसेस बिल्कुल कम है एडल्ट में पोलियो होना, क्योंकि अ, अभी क्या है, अभी एडल्ट में उनका वैसे भी नॉर्मल इम्यून सिस्टम भी बन जाता है, पर अ, अगर वो चांसेस कम है, पर अगर वो वैक्सीनेटेड नहीं है बिल्कुल भी और आसपास में किसी को पोलियो वायरस है और पोलियो से बीमार इन्फेक्टेड है, कोई डिजीज़ पेशेंट है, तो बिल्कुल उसको होने का चांसेस रहता है।
जी। हाँ जी। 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 जी।
वो एडल्ट बड़े बड़े इंसान को भी रिस्क कम है पर होता है।
हाँ जी। ऑलराइट।
हाँ।
पोलियो की डोजेस कितना हो कितना होता है? एक इंसान को अपने जीवन काल में कितनी बार पोलियो के वैक्सीन लेना पड़ता है?
तो अ, अभी क्या है, हमारा जो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है, जो इम्यूनाइजेशन शेड्यूल बनाया गवर्नमेंट ने, उसमें दो टाइप का पोलियो है।
जी।
एक है ओरल पोलियो है और एक है इनएक्टिवेटेड जो इंजेक्शन से देता है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जो ओरल ओरल पोलियो का डोज है वो जन्म में मिलता है एक बर्थ में, उसके बाद आप सिक्स वीक्स में आता है, फिर टेन वीक्स, फिर फोर्टीन वीक्स, फिर उसको हम लगाता है एक बूस्टर फिर से फिफ्टीन टू सिक्सटीन मंथ्स के आसपास, और फिर दूसरा बूस्टर पाँच साल में।
जी। हाँ जी। जी। हाँ जी।
और जो इंजेक्शन वाला है उसको लगाता है। ये इंजेक्शन वाला इसलिए बनाया था क्योंकि जो ये ओरल पोलियो है ना, ये ओरल पोलियो में क्या होता है, आ, हर किसी को नहीं दे पाता है, इसमें इनको नहीं दे पाता जो बिल्कुल इम्यूनो डेफिशिएंट है, जैसे H I V, cancer patients.
हाँ जी। हाँ जी।
तो ऐसे में हम लोग इनएक्टिवेटेड वाला बनाया है। तो इनएक्टिवेटेड पोलियो है वो देता है सिक्स वीक्स, फोर्टीन वीक्स को देता है अभी करंटली।
हाँ जी।
हम इंजेक्शन है, यस।
ऑलराइट, एक जो ड्रॉप्स है दूसरा इंजेक्शन है। ओके।
कुछ uh, सालों में कम्प्लीटली ये ओरल से इंजेक्टेबल होने वाला है, ऐसा है प्लान।
ऑलराइट।
हाँ।
मैम, अगर हम आज से पाँच से डेकेड्स पुराने इंडिया में वापस जाए, आज से अगर हम 40-50 वर्ष वापस जाते हैं तो ऐसे कई सारे इंसान हमें देखने को मिलता है जो पोलियो बीमार से पीड़ित है या फिर कई अन्य बीमार से, जैसे आपने टीबी के बारे में बात की तो उससे पीड़ित है।
हम्म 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 हम्म
तो देखा जाए तो वैक्सीन हमारी ज़िंदगी में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसके चलते पोलियो के तादाद कई हद तक गिर गए हैं अभी। आपसे ये जानना है हमें कि आप आज भी इतने सालों से जो भारत सरकार कोशिश कर रहे हैं, क्या इसका क्या परिणाम हुआ है? क्या आज भी हमारे देश में ऐसे लोग पाए जाते हैं जो पोलियो से पीड़ित हैं?
तो अभी इतने गवर्नमेंट के इतने मेजर्स लेने के बाद वैक्सीन्स, पल्स पोलियो, सर्वेलेंस हो रहा है।
जी।
तो अभी करेंटली तो कोई इंडिया पोलियो फ्री है।
जी।
तो लास्ट जो पेशेंट मिला था पोलियो का वो वेस्ट बंगाल में मिला था 2011 को। हाँ, that was the last case.
2011 का।
उसके बाद तो मार्च 2014 को इंडिया को पोलियो फ्री डिक्लेयर किया है।
जी।
फिर भी ये डिक्लेयर होने के बाद भी कोई पेशेंट नहीं है, बट मॉनिटरिंग सर्वेलेंस अभी भी कंटिन्यूस है।
बिल्कुल, अब ये गारंटी तो नहीं है कि अब भी नहीं है तो फ्यूचर में नहीं होगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
अगर वही जो हम अगर केयरलेसनेस फिर से करेंगे, खाने पीने में ध्यान नहीं देंगे, चांसेस है कि दोबारा ये लौट के आए।
हम्म। आए बिल्कुल हाँ।
हाँ जी, क्या जैसे मैम आपने एक मिशन इंद्रधनुष करके है, इस बारे में आपसे थोड़ा बहुत जानकारी लेना चाहेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
ये वैक्सीन किस तरह की बीमारियों को टारगेट करता है?
तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है मिशन इंद्रधनुष, इंद्रधनुष यानी कि रेनबो।
हाँ जी। हाँ जी।
तो इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं ना।
बिल्कुल।
हाँ, तो इस ये इंद्रधनुष तो सात डिजीजेस को टारगेट करता है।
जी।
तो उन सात में जो हमारा नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में हर बच्चे को मिल रहा हो, स्टार्टिंग पोलियो से, टीबी, टीबी वैक्सीन, फिर हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस बी, फिर डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस, टेटनस, एक है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा, ये सात को टारगेट करता है।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
तो ये सात है कि वैक्सीन, इनको बोलते हैं वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़। एक बार वैक्सीन लग गया तो चांसेस इज़ ऑलमोस्ट नील कि बच्चे को जाके आगे आ, हो सकता।
हाँ जी। ये सातों बीमारियों में से को, कुछ भी नहीं हो सकता फिर।
हाँ, इसलिए ये मिशन इंद्रधनुष नाम था इम्यूनाइजेशन।
क्या है? हाँ जी, तो मतलब ये पूरे भारतवर्ष में फैला हुआ है।
हाँ बिल्कुल, ये mission Indradhanush Ministry of Health and Family Welfare में पूरा इंडिया में ये स्टार्टेड है।
हाँ जी।
एंड अच्छा हाँ बिल्कुल अच्छे से चल रहा है इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में। पोलियो प्रिवेंशन के बारे में एक थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि ये जो अदर देन हम जो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल ले रहे हैं और हमारा सैनिटेशन और हाइजीन, सैनिटेशन मतलब लेटरिन सही तरीका, और ऐसा नहीं है कि अपना घर ही साफ रखना, आसपास भी साफ रखना है।
जी। जी। हाँ जी। बिल्कुल।
और गवर्नमेंट क्या कर रहा है, पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन दे रहा है, जो लास्ट लास्ट वीक भी हुआ होगा, last sorry last to last week March three ऐसे में हुआ होगा, संडे, साल में दो संडे में पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन होता है।
जी।
तो वो हर बच्चे को कवर करता है from zero to five years तक। तो
और ये में जो जो पोलियो डोज दिए जाते हैं, क्या ये गवर्नमेंट की तरफ से फ्री में है या फिर इसके कुछ कॉस्ट लगते हैं?
हम्म बिल्कुल फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट।
बिल्कुल फ्री।
हाँ, ऑल ऑल ऑफ दिस ये सारा वैक्सीन है फ्री ऑफ कॉस्ट है।
हाँ जी।
तो पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन भी, ताकि कोई भी अगर मिस हुआ हो, टाइम से लिया नहीं हो, वो भी कवर हो जाए, इसलिए दे रहा है ये।
हाँ जी।
और एक होता है सर्वेलेंस, सर्वेलेंस भी कर रहा है, पैरालिसिस सर्वेलेंस।
हाँ जी।
तो इसलिए कोई भी पेशेंट पैरालिसिस में हो, वो पैरालिसिस चाहे पोलियो से ना भी हो, कुछ और रीज़न हो पैरालिसिस का, फिर भी उसको सर्वे करता है कि कहीं ये पोलियो तो नहीं है, ताकि दोबारा पोलियो ना आए हमारा कंट्री में।
हाँ जी।
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल। मैम, टीबी की अगर बात करें, टीबी के लिए भी वैक्सीन्स बनाए गए हैं।
हम्म।
टीबी का फैल फैलने का ज़रिया क्या है? ये किन फैक्टर्स के वजह से फैलता है? ऐसा क्या चीज़ें हैं जिसके लापरवाही करने से हम टीबी के शिकार बन जाते हैं?
हम्म। टीबी ट्यूबरक्लोसिस एक बहुत सीरियस बीमारी है। और अ, तो ये क्या है, ये ऐसे फैलता है अपना कफ, कफ और स्पुटम से, जो थूक, जैसे कि खांसी कर दिया और थूक रह गया एयर पार्टिकल्स में, एरोसोल्स जिसको बोलते हैं, तो इससे फैलता है टीबी।
जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो टीबी जो एक्चुअली जो टीबी कोज करता है वो बैक्टीरिया है, माइकोबैक्टीरियम।
हाँ जी।
तो वो ये पार्टिकुलर्स खांसी ये सब में रहता है। तो अगर हम लोग खांसी करें और कोई आ, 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 कोई आसपास उसी जगह में है तो उसको भी ये ए, मतलब एक्सपोज हो जाता है ये पार्टिकल से, तो उनको भी हो सकता है टीबी।
हाँ जी।
तो टीबी ज़रूरी नहीं है कि बस खांसी ही हो, टीबी ऐसे नहीं है कि खांसी मतलब लंग्स को ही इफेक्ट हो, टीबी जाके पेट को भी इफेक्ट कर सकता है, ब्रेन को भी इफेक्ट कर सकता है, स्टमक को भी हो सकता है।
हाँ जी।
टीबी बहुत बहुत वेज में इफेक्ट होता है। तो टीबी तो एक बहुत बड़ा बीमारी है।
बिल्कुल।
हाँ।
ये एक से दूसरे में ट्रांसमिशन हो सकता है?
हाँ, तो ये टीबी को जो ट्रांसमिशन है उसको एरोजोल ट्रांसमिशन बोलते हैं, जो खांसी, सर्दी, जो थूक से या जो स्पुतम, ये सबसे फैलता है।
एरोसोल ट्रांसमिशन। हाँ जी। बिल्कुल। और अगर मैम ये जो खाना हम खाते हैं, अगर एक टीबी पेशेंट है, उनके जो खाना है वो दूसरे के साथ शेयर करके खाता है, तो इसके ज़रिए भी फैल सकता है?
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। अगर वो टीबी पेशेंट बिल्कुल ट्रीटमेंट में नहीं है तो बिल्कुल फैल सकता है वो।
जी। ओके।
तो शेयरिंग यूजुअली अलाउ मतलब नहीं करना होता है अपना फूड, अपना क्लोथ्स। पर अगर वो ट्रीटमेंट में है और ट्रीटमेंट ऐसे है कि अगर ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया और after one month of treatment वो पेशेंट नॉन इन्फेक्टिव होता है।
जी।
नॉन इन्फेक्टिव का मतलब ये है कि अब वो और टीबी स्प्रेड ट्रांसमिट नहीं होगा उससे, टीबी बैक्टीरिया ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा है उसका बॉडी में ट्रीटमेंट स्टार्ट करने के वन मंथ बाद, तब उस समय वो नॉन इन्फेक्टिव होता है, तब वो नहीं फैल फैला सकता।
हाँ जी। हाँ जी।
तो इसलिए ट्रीटमेंट भी लेना ज़रूरी है।
ओके। मतलब ट्रीटमेंट जब तक है तब तक वो फैलने में वक्त लगता है, अगर ट्रीटमेंट ना रहे तो वो जो है खुला हो जाता है, कहीं भी फैल सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल फैल सकता है।
ऑलराइट। एक इंसान जो टीबी पेशेंट है, इन्होंने कभी ट्रीटमेंट कराया नहीं है, तो उनकी लाइफ स्पान कितना रहेगा? मतलब क्या टीबी के ज़रिए उनका लाइफ स्पान जो शॉर्टन हो सकता है?
बिल्कुल, टीबी टीबी इज़ मतलब टीबी तो जा, जानलेवा बीमारी है।
हाँ जी।
अगर आपका टीबी बहुत सिवियर है तब तो बिल्कुल, अगर आपने ट्रीटमेंट नहीं लिया है तो पेशेंट बहुत ही जल्दी ख़त्म भी हो सकता है।
जी। ऑलराइट।
तो वो सिवियरिटी में डिपेंड करता है कितना है, थोड़ा इन्फेक्शन हुआ है या ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ है, बस लंग्स में है या कहीं और भी है, जिसको हम लोग डिसेमिनेटेड बोलते हैं हर जगह, तो उसमें भी डिपेंड करता है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो वो वो पेशेंट वाइज होता है कैसे कैसे कौन कितना दिन लाइफ स्पान कैसा होगा, कौन कितना जल्दी क्योर होगा, तो मतलब वो डिपेंड करता है पेशेंट वाइज ऐसे।
जी। हाँ जी। ओके मैम, आगे चल के ये जानना चाहेंगे कि प्रिवेंशन कैसे करें टीबी से, ट्यूबरक्लोसिस को फैलने से किस तरह से प्रिवेंट करना है हमें?
ट्यूबरक्लोसिस को प्रिवेंट करने से पहले तो हर कोई प्लीज़ वैक्सीनेशन लेना चाहिए, BCG Vaccination proper होना चाहिए।
First of all vaccination. हाँ जी।
वैक्सीनेशन करोगे तो फिर इम्यूनिटी डेवलप करेगा।
जी।
तो फिर सेकेंडली है अपना सैनिटेशन, आसपास साफ सफाई रखना है।
हाँ जी।
अगर खांसी खांसी हो रहा है तो प्लीज़ हो सके तो मास्क पहनो, हाथ मुंह मतलब ये ढक के हैंकी या ये सब रुमाल वगैरह में ढक के कफ करो।
हाँ जी। हाँ जी।
और अगर आपको लग रहा है कि खांसी दो हफ्ता से ज़्यादा है, आपका वज़न कम हो रहा है और भूख सही नहीं लग रहा, ऐसे कोई भी सिम्टम आता है तो आप प्लीज़ हॉस्पिटल में कांटेक्ट करना है जल्दी से जल्दी।
हाँ जी। हाँ जी। तो ये सिम्टम्स रहता है, मतलब अगर भूख नहीं लगना।
हाँ। हाँ, एपेटाइट बिल्कुल कम होता है, खांसी दो हफ्ते से ज़्यादा और वेट गिर जाना ना, तो ऐसे, और
ओके। जी। हाँ जी। बिल्कुल। खांसी होना, वेट गिर जाना और एपेटाइट कम होना।
एपेटाइट कम होना और इवन बुखार भी, बुखार भी अगर दो हफ्ते से ज़्यादा है तो हॉस्पिटल दिखाना है टीबी के लिए।
हाँ जी। ऑलराइट।
हम्म।
ऐसे में कोई और डिजीज़ है जिसको वैक्सीन से हम प्रिवेंट कर सकते हैं?
तो जो बाकी जो वैक्सीन से प्रिवेंटेबल है, जैसे कि इन, मिशन इंद्रधनुष में बताया था, टेटनस है, डिप्थीरिया है, पर्ट्यूसिस और इन्फ्लुएंजा है, Haemophilus influenza and hepatitis B, ये सब है प्रिवेंटेबल, वैक्सीन प्रिवेंटेबल।
जी। हाँ जी, सात बीमारी आपने बताए थे। हाँ जी। हाँ जी। ji. हाँ जी। आपने टीबी के सिम्टम्स तो बताए हैं, मैंने ये भी जानना चाहेंगे पोलियो के सिम्टम्स कैसे रहते हैं?
हम्म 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 हाँ बिल्कुल। तो पोलियो अगर माइल्ड वेराइटी में हो तो उसमें क्या है, बस बुखार, फटीग, थक, थकान महसूस करना है ना, ऐसा ऐसा बिल्कुल फ्लू, सर्दी खांसी, थोड़ा सा ज़ुकाम ऐसा रहता है, फ्लू लाइक।
हाँ जी।
पर सीवियर केसेस में क्या है, पैरालिसिस होता है। पैरालिसिस मतलब धीरे धीरे मसल वीकनेस हो जाता है, आप आ, चल नहीं पाते हैं, बैठ नहीं पाता, और सहारे के साथ चलना शुरू करता है, ये सब होता है।
हाँ जी। बिल्कुल। हाँ जी।
और जब सीवियर होता है तो बिल्कुल वही वो बेड रिडन हो जाता है, चल वल नहीं पाता।
हाँ जी। जाते जाते मैम आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे जो श्रोताएं हैं उनको कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
Thank you एक तो फर्स्टली फॉर यहाँ इनवाइट करने के लिए, एंड uh, मतलब इवन uh, मतलब अगर हम मेरा थोड़ा सा भी पार्ट uh, दे सका ये अवेयरनेस फैलाने के लिए वैक्सीन्स के बारे में, प्लीज़ अपना बच्चों को वैक्सीनेट करें टाइम टाइमली।
हाँ जी।
सब कुछ सरकार ने फ्री दिया हुआ है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में सब कुछ अवेलेबल है, तो आप लोग प्लीज़ वैक्सीनेट करें।
बिल्कुल।
और कोई भी कंप्लेंट्स हो तो प्लीज़ हॉस्पिटल में अपना डॉक्टर से कांटेक्ट करें। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा और thank you All India Radio for inviting me here.
शुक्रिया आपका, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। और मेरे प्रिय श्रोताओं, आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। आज के कार्यक्रम की चर्चा हमारे NATIONAL VACCINATION DAY के ऊपर थे और हमारे आज के रिसोर्स पर्सन हैं डॉक्टर ङेलियांग सुनिया, जो कि ट्रिम्स हॉस्पिटल के एक पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट के डॉक्टर हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू डॉक्टर। और मेरे प्रिय श्रोताओं, आज के कार्यक्रम इसी पर अंत करते हैं।
Thank you.
मिलते हैं अगले बार। शुक्रिया।